बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक है pictographs. Pictures have a great visual impact. तस्वीरों का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है, असर पड़ता है हमारी आंखों पे, नज़रों पे। जितने अच्छा हमें अपील करती हुई चीज़ नज़र आएगी, हम एकदम से उसकी तरफ बढ़ेंगे। They leave a long lasting impression on the mind of the observer than figures do. अभी तक आपने देखा कि बार ग्राफ्स आपने देखी और लाइन graph आपने देखा। इन दोनों के बनिस्बत अगर आपको मैं ये दिखाऊं picto graph, तो आपका एकदम से अट्रैक्शन जो है इन दोनों को छोड़ के ये पिक्चर्स की तरफ जाएगी और एक ही दफ़ा में जो है वो आप बहुत सारी इंफॉर्मेशन कैच करेंगे। ठीक है, ये आपके सामने एक picto graph है जिसमें आपको एप्पल्स नज़र आ रहे हैं और डेज ऑफ the week है, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. और ये picto graph आपको शो कर रहा है कि how many apples children in school eat during recess every day. बच्चों ने कितने सेब खाए हैं रिसेस में और रोज़ाना मंडे से लेकर संडे तक का इसका शेड्यूल है। संडे को आप देख रहे हैं कि खाली है। ये खाली क्यों है? आपके जहन में जवाब आएगा कि संडे को क्योंकि छुट्टी होती है और कोई रिसेस भी नहीं होती, स्कूल ओपन नहीं होता, इसलिए जो है वो यहाँ पर खाली दिया गया है। नाउ अब एप्पल्स जो हैं वो क्योंकि एप्पल्स के जो खाने की तादाद है उसी को शो कर रहे हैं, लेकिन एक एप्पल एक एप्पल को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा। यहाँ पर आपको ये अलग से स्केल दिया जाएगा जो कि बताएगा कि एक एप्पल जो है वो 50 एप्पल्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। यानी एक एप्पल का मतलब है 50। अगर आप मंडे को देखें तो 1 2 3 4 एप्पल्स हैं, तो 50 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 200 एप्पल्स जो हैं वो रिसेस में खाए गए हैं। ठीक है, इसी तरह से ट्यूसडे को देखेंगे आप तो 2 एप्पल्स नज़र आ रहे हैं। एक एप्पल जो है वो 50 एप्पल्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो 2 का मतलब होगा कि 50 2 ज़ा 100। ट्यूसडे को खाए गए हैं 100 apples in the recess. Then Wednesday को 3 एप्पल्स नज़र आ रहे हैं, 53 ज़ा 150। ठीक, थर्सडे को 1 2 3 4 5 5 एप्पल्स खाए गए हैं, 55 ज़ा 250।
एप्पल्स फ्राइडे को 4 एप्पल्स हैं, जो कि 4 और मंडे का 4 एप्पल्स जो हैं वो सेम अमाउंट है, जिसका मतलब है 200 एप्पल्स। और सैटरडे को सबसे ज़्यादा मार्जिन दिखाया गया है, पिक्चर्स को देखते ही पता चल रहा है कि 6 एप्पल्स नज़र आ रहे हैं, इसका मतलब है 6 5 30, 300 एप्पल्स जो हैं वो सैटरडे की रिसेस में खाए गए हैं। नाउ अब अगर आप देखें सबसे ज़्यादा जो है वो कौन से दिन में खाए गए हैं एप्पल्स, तो क्वेश्चन आपके सामने इसका आंसर आएगा सैटरडे। और सबसे कम एप्पल्स किस दिन खाए गए हैं, तो आप बता सकते हैं ये है ट्यूसडे। अब मेरा आपसे सवाल है कि कौन से वो दिन हैं जिस दिन इक्वल अमाउंट ऑफ एप्पल्स खाए गए हैं और उनकी कितनी क्वांटिटी है, ये आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। नेक्स्ट वीडियो होगी बार graph, लाइन graph और picto graph के यूजेस के बारे में कि हम इनको कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं।